हैलो फ्रेंड्स विल्कम बैट नाट इस्त भी तो आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ फैर लवली जो अभी प्रðकों मार्केट में इन तक बने रहेंगा बिर्कुल बिइस इसके एवलेबल है 50 ग्राम 80 ग्राम और 110 ऐसा करके आता है बहुत सारे पैकेजिंग इसके काफी अच्छी की गई है कुछ इस तरह की पैकेजिंग इसकी आती है इसके बाद मैं बता दू यह आल स्किन टाइप के लिए है इसके यह मैं आपको बता देती हूं अपना experience मुझे लगता है कि यह और नॉर्मल स्किन वालों के लिए अच्छा है बर जिनके इसके ड्राइए उनके लिए थोड़ा सा ज्यादा ही ड्राइब हो जाता है अगर वो अपनी स्किन पर इसे अप्लाई करेंगे तो उनकी इसके मुझी खिची-खिची सी फील होगी क्योंकि यह थो लिए संके आगा है आप वीडियो को रोग के पर सकते हो मैं इसको अच्छे से आपको तिखा देरे हूं एक बार आप इसकी इंग्रीडियन चेक कर लें कोई भी प्रोड़क्ट यूज करने से पहले अपने स्किन पर आपको इंग्रीडियन जरूर चेक कर लेना चाहिए अब बात कर लेते हैं कि इस पे जो क्लेम किया गया है कि आपकी स्किन को रेडियन बनाता है इसकी को पूरा करता है बट ऐसा नहीं है यह लंबे टाइम यूज करने से भी आपको इसको नहीं को रहा करता है लगाने से फेस पे तो ग्लो आता है इसकी काफी हद तक तो आप इसके गरत फैमी में ना रहेगा कि यह क्रीम लगाने से आप इसको एक हपते दो हपते या महीने दो महीने जितना दिन भी यूज कर लो यह आपकी स्कीन को गोरा कर देगा तो ऐसा नहीं होने वाल है यह क्रीम इसकीन को गोरा नहीं करता है अगर आप इसे अपने मेक आपको इसे 2 बार यूज़ करना है, दिमें आपको इसे 2 बार यूज़ करना बात केते हिसके प्राइच की तो यह 80 ग्राम का पैक है और इसका प्राइच 186 रूपीज है और इसकी सेल फ्लाइट 3 यह से यह आपको मार्के COP में कहीं भी मिल जायगा एजिली किसी भी swap पे मिल जाता है हर जगा एवलेबल होता है और अगर इसे आप online पर्चेस करना चाहते हैं तो वहां से भी जाके ले सकते हैं मैं इसका लिंक देंको डिस्कृप्शन में अगर आपको online लेना है तो आप मार्केट से ले सकते हैं तो इस वीडियो में मैंने कैसा लगा वीडियो तो प्लीस वीडियो को कमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किजिएगा और यह वीडियो देखने का पहले अगर आपने इस खिल्प को यूज किया है या आपके घर में किसीने गूपुलर क्रीम हैं बहुत सारे घरों मे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट की हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नेस वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं आपके जो भी प्रॉब्लम हो उस टॉपिक में में वीडियो वनाने क कोसिस करूंगी तो मिलती हैं फिर एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई